नवस्कार मैं हूँ आपके साथ कविताराना कोरोना ने हर देश हर ताकतवर के अकड़ धीली कर दिया और दुनिया ने इसी के साथ जीने की आदत डाल ली है लेकिन एहतियात के तौर पर इसी को आगे बढ़ाते हुए ब्रिटेन के प्रधान मंतरी बॉरिस जॉंसन ने लोगों से और ज्यादा सामानिय जीवन जीने की अपील की है यहाँ पर एक बात आपको ये बताते चले कि पहले राउंड में स्पेन, इटली और ब्रिटेन पर ही कोरोना की सबसे ज्यादा मार पड़ी थी जिसके चलते ब्रिटेन के प्रधान मंतरी ने देश में लॉकडाउन लगा दिया था लेकिन हालात समानी होने पर अब ब्रिटेन में कोरोना के साथ जीने की कोशिश की जा रही है और इसे को लेकर सोशल मीडिया पर परधान मंतरी ने जनता के सवाल कारेकरम को संबोधित करते हुए जॉनसन ने लोगों से काम पर वापस आने की अपिल किये बशर्थ है कि वो दुकाने और एस्टरॉंट में लोटने में सहज महसूस कर रहे हों यहाब एक जानकारी देते चले कि समाजिक दूरी के दिशा निर्देशों के बाद ब्रिटेन में व्यपारिक प्रतिस्टान खुलने अब शुरू हो गए और इसी में एक सवाल के जवाब में ब्रिटेन के प्रतान मंतरी बॉरिस जॉंसन ने कहा कि सबसे अच्छा होगा काम पर एहतियात के साथ लोटा जाए मेरा संदेश अब ये है कि यदि आप काम पर लोटते हैं और आपकी कमपनी दिशा निर्देशों का अनुपालन करते हुए सुरक्षित मोहौल उपलप्त कराती है तो बेशक आपको जाना चाहिए तो अब समझ सकते हैं कि ब्रिटेन को फिर से खड़ा करने के लिए ब्रिटेन के प्रधान मंत्री ने जंता से क्या पिल की इसी तरह दुनिया के और भी देश अपने देश को समान्य करने की कोशिश कर रहे हैं देखना अब ये होगा कि आगे ये कितना सफल होता है लेकिन फिरहाल तो कोरोना के साथ जेने की कोशिश की जा रही है